दोस्तों, आप सबको ये प्रॉब्लम फेस करनी होती होगी कि जब भी आप आवर्स और मिनट का टोटल करते हैं तो यहाँ पे आपका सम गलत आता होगा। मैं यहाँ पे आपको प्रैक्टिकल सम करके दिखाता हूँ। सम करेंगे, रेंज देंगे, ब्रैकेट बंद करेंगे, इंटर प्रेस करेंगे तो आप देख रहे हैं यहाँ पे थर्टीन थ्री जीरो आया है, जबकि यहाँ पे बारह तो यहीं पे आ रहा, आठ यहीं पे आ रहा, तो ये आंसर आपको गलत मिल रहा है। तो इस वीडियो में आपको वही सिखाने वाला हूँ कि इसका सही तरीका क्या है जिससे कि आपको आवर्स और मिनट का सम प्रॉपर और सही मिल जाए। वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग और यूज़फुल है। वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक, शेयर और कमेंट कीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और उसका भी आपको बेनिफिट मिलता रहे। इसके लिए आपको यहाँ पे सम का फॉर्मूला ही लगाना है जिसे पहले लगाया था। एस यू एम रेंज आपको देनी है, ब्रैकेट बंद करना है, इंटर प्रेस करना है। ये जो आंसर आया है इसको कैसे ठीक करेंगे, इसके लिए हम जाएंगे यहाँ से मोर नंबर फॉर्मेट में जाएंगे, कस्टम में जाएंगे और कस्टम के अंदर यहाँ पे जो लिखा हुआ है एच एच एम एम, इसको हटा के हम लिखेंगे यहाँ पे ब्रैकेट के अंदर एच, ब्रैकेट बंद करेंगे, डबल डॉट लगाएंगे और एम एम करेंगे। सिर्फ खाली आपको इतना ही करना है, ओके करना है और आपको यहाँ पे आंसर सही मिल जाएगा। आप यहाँ से फॉर्मेट बटन से भी जा सकते हैं। फॉर्मेट बटन में जाएंगे तो आपको यहाँ पे नीचे फॉर्मेट सेल मिलेगा और फॉर्मेट सेल मिलेगा तो आपको यहाँ पे कस्टम मिल जाएगा और कस्टम में आपको यहाँ पे ये जो मैंने भी आपको बताया था एच ब्रैकेट के अंदर डबल डॉट और एम एम आपको लिखना है, ओके करना है और आपको यहाँ पे आंसर सही मिल जाएगा। अब मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ। आपको फॉर्मूला तो वही लगाना है, इक्वल टू सम ब्रैकेट चालू, रेंज आपको देनी है, ब्रैकेट बंद करना है और मल्टीप्लाई बाई आपको 24 करना है, इंटर प्रेस करना है, आपको यहाँ पे आंसर आ जाएगा। अब आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे तो HOURMINUTE में लिखा हुआ 61 और 30 मिनट और यहाँ पे लिखा हुआ 61.50, मतलब 61 और आधा घंटा, मतलब आधा घंटा मतलब 30 मिनट, तो दोनों आंसर आपके सही हैं। यहाँ पे आपको नंबर में देगा आंसर और यहाँ पे आपको HOUR और MINUTE में आंसर देगा। मुझे उम्मीद है वीडियो आपके लिए यूजफुल रही होगी। वीडियो अच्छी लगे इसको लाइक शेयर कमेंट कीजिए। अभी तो अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे कि मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे और उसका भी आपको बेनिफिट मिलता रहे। Thank you.